Hello friends, welcome to Quant Study. Quant Study में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं प्रैक्टिस सेशन टू का बचे हुए बीस क्वेश्चन, यानी कि इलेवन से लेके ट्वेंटी तक क्वेश्चन हम करेंगे आज के पार्ट में। इसी के साथ हमारा प्रैक्टिस सेशन टू भी खत्म हो जाएगा। अगेन मैं आपको बता दूं, simplification, time and work, pipes and system, time, speed, distance और पार्टनरशिप के रिलेटेड होंगे क्वेश्चंस। दस क्वेश्चन करेंगे, दस क्वेश्चन यानी दस मार्क्स होंगे। आज भी आपको सेम चीज़ करनी है। मैं पाँच सेकंड का आपको पॉज दूंगा और आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है, और उसके बाद अपना आंसर मैच करना है। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। ब्रीफिंग मैंने आपको पिछले पार्ट में भी दी थी, आज दोबारा दे रहा हूँ कि ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे, जिसमें से दस हम कर चुके हैं, बचे हुए दस हम आज करेंगे। हर क्वेश्चन एक मार्क का होगा, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, कोई time की बाउंड्री नहीं है, डिफिकल्टी लेवल मीडियम से हाई है, आंसर की भी एंड में अवेलेबल है। तो हम अपना आज का सेशन जो है वो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, पाँच सेकंड दे रहा हूँ मैं, वीडियो को पॉज कीजिए और इसे सॉल्व कीजिए। चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। The distance between two points A and B is seven twenty kilometre, ठीक है। If Ram and Shyam start simultaneously from point A towards B, Ram और श्याम दोनों जा रहे हैं पॉइंट ए से बी की तरफ। Ram take three और more than Shyam to reach point B, ठीक है। राम राम को ज़्यादा time लग रहा है श्याम से, यानी श्याम माइनस राम आ गया हमारे पास थ्री और, ठीक है। If Ram doubles his speed, Ram takes three और less than Shyam to reach point B, यानी सारा क्वेश्चन जो है वो राम के अराउंड रिवॉल्व हो रहा है। तो हम काम करेंगे सिर्फ राम पे। चलिए ले लेते हैं राम के केस में स्पीड, ठीक है। एक थी ओरिजिनल, एक थी न्यू। ओरिजिनल हमने वन मानी, न्यू उनमें उन्होंने कहा कि डबल करना है। जब ओरिजिनल स्पीड थी राम की वन, तो इसको तीन घंटे कम लग, ज़्यादा लग रहे थे। जब उसकी स्पीड डबल हुई तो तीन घंटे कम लग रहे हैं। यानी time का गैप अगर हम देखे जाए, पहले उसको तीन घंटे ज़्यादा लग रहे थे, अब उसको तीन घंटे कम लग रहे हैं। तो टोटल time का गैप आ जाएगा सिक्स आवर्स का। स्पीड वन है हमारे पास वन यूनिट, स्पीड टू है हमारे पास टू यूनिट। इसको हम एक्स ले लेते हैं। अब लगा लेते हैं हम अपना फॉर्मूला। तो हमारा डिस्टेंस का फॉर्मूला था speed one into speed two upon speed one minus speed two into time का डिफरेंस। तो हमने स्पीड वन ली टू एक्स, स्पीड टू ले ली x, two x minus x into six hours का time का डिफरेंस आ रहा था। इसे सॉल्व किया, two x square divided by x into six, x से एक्स गया, यानी कि ये आया ट्वेल्व एक्स। ट्वेल्व एक्स आई डिस्टेंस की वैल्यू, पर क्वेश्चन में हमें डिस्टेंस की वैल्यू दी गई है सेवन ट्वेंटी किलोमीटर, यानी ट्वेल्व एक्स को हम कंपेयर करेंगे सेवन ट्वेंटी से, एक्स की वैल्यू आ जाएगी ट्वेल्व सिक्सटी, ठीक है। अब मैंने आपको क्वेश्चन के स्टार्टिंग में कहा था ये राम का केस है, स्पीड ली थी हमने ओरिजिनल और न्यू। ओरिजिनल थी हमारी एक्स यानी सिक्सटी आ गई, न्यू हमने डबल की थी यानी वन ट्वेंटी आएगी। हम ओरिजिनल पे काम करते हैं, डिस्टेंस है सेवन ट्वेंटी, स्पीड है सिक्सटी, यानी कि ट्वेल्व आवर्स उसको ओरिजिनली लग रहे थे, और ट्वेल्व आवर्स उसको अगर ओरिजिनली लग रहे थे और वो शाम से, ठीक है, शाम से तीन घंटे ज़्यादा ले रहा था, यानी शाम कितना time लेगा, शाम लेगा नाइन आवर्स। सेवन ट्वेंटी का डिस्टेंस राम अगर ट्वेल्व आवर में कंप्लीट कर रहा है और उसको शाम से तीन घंटे ज़्यादा लग रहे हैं, यानी शाम ने सेवन ट्वेंटी किलोमीटर का डिस्टेंस नौ घंटे में कवर किया है, तो शाम की स्पीड क्या होगी, शाम की स्पीड होगी seven twenty divided by nine which is equals to eighty kilometre per hour. और यही हमें निकालना था, find speed of Shyam, speed of Shyam यानी ओरिजिनल, ठीक है, तो eighty kilometre per hour option A आ गया हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए और इसे सॉल्व कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। Sanjay is twice as good workman as his brother, तो इनकी एफिशिएंसी की बात चल रही है, ठीक है। एफिशिएंसी संजय की टू है और ब्रदर की वन है, ट्वाइस का हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ कह रहे हैं कि together they can finish the piece of work in eighty day. देखिए अगर हम इसी को वन डे वर्क, क्योंकि एफिशिएंसी होता है ना हमारा वन डे वर्क, इसको हम मान ले कि वन डे वर्क है इनका, संजय का है टू यूनिट्स, ब्रदर का है वन यूनिट, क्योंकि संजय की एफिशिएंसी ट्वाइस है, तो टोटल इनकी थ्री यूनिट्स आ जाएगी वन डे एफिशिएंसी। एक दिन में ये तीन यूनिट काम कर रहे हैं, टोटल ये अट्ठारह दिन ले रहे हैं काम खत्म करने के लिए, तो हमारा टोटल वर्क आ गया एटीन इंटू थ्री, ठीक है, टोटल वर्क आ गया हमारे पास एटीन इंटू थ्री। अब इन्होंने कहा in how many days would Sanjay alone finish the work. Sanjay एक दिन में कितना यूनिट काम करता है, टू यूनिट। टोटल काम कितना है हमारे पास, थ्री इंटू एटीन, इसको हम टू से डिवाइड कर देंगे तो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन डेज लगेंगे संजय को इस काम को कंप्लीट करने में। ऑप्शन डी आ गया हमारा वैलिड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, एमडीएच वाला फॉर्मूला लगना है, जल्दी से इसे करिए। तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। Twenty four men, eight women and twenty four children can do a piece of work in sixteen days, seventy two days, thirty two days respectively, यानी अलग अलग डेज दिए गए हैं। Twenty four men into sixteen is equals to eight women into seventy two is equals to twenty four children into thirty two, ठीक है। काम सेम कर रहे हैं क्योंकि इन्होंने लिखा है can do a piece of work, यानी सेम काम की बात चल रही है, तो हमने डब्ल्यू इंट्रोड्यूस नहीं किया। अब नेक्स्ट चीज़ क्या है कि हमें इनकी रेशियो निकालनी है।
पहला काम करते हैं हम एट काटते हैं हर इक्वेशन में से, एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। अब नेक्स्ट चीज़ क्या करते हैं हम, टू है यहाँ पर, टू इसमें से निकाल लेते हैं, फोर काटते हैं हर किसी में से। ट्वेल्व आया यहाँ पे, ये ट्वेल्व तब आया जब हमने ट्वेंटी फोर में से भी टू निकाल लिया, क्योंकि टू इंटू टू मिलके फोर बनता। तो ट्वेल्व और टू आ गया यहाँ पर, फोर काटेंगे इसमें से तो फोर वन ज़ा फोर थर्टी टू, फोर एट ज़ा थर्टी टू, फोर काटा इसमें से फोर एट ज़ा थर्टी टू। अभी भी ये चीज़ें कट सकती हैं टू के टेबल से, टू फोर ज़ा एट, टू नाइन ज़ा एटीन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। अब ये कट सकती हैं थ्री के टेबल से, थ्री थ्री ज़ा नाइन, टू ज़ा सिक्स। तो हमारे पास आ गया two M is equals to three W is equals to four C. अब हम इसे हाइड मेथड लगाएंगे और इसकी रेशियो को कन्वर्ट कर देंगे। Man is to women is to children की रेशियो आएगी फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, नेक्स्ट आ गई वुमेन के लिए फोर टू ज़ा एट और चिल्ड्रन के लिए आ गई थ्री टू ज़ा सिक्स। ये अभी दोबारा और कट सकते हैं, तो man is to women is to children की फाइनल रेशियो आई six is to four is to three. Next चीज़ उन्होंने कही है find the number of days in which ten man twenty four children fifteen women can do a piece of work. ठीक है, ये यहाँ पर टुगेदर वर्ड मेंशन किया है तभी मैंने इनको प्लस किया। ठीक है, अब हम इसको किसी भी एक स्टार्टिंग वाली किसी एक इक्वेशन से कंपेयर कर लेंगे। जैसे कि ट्वेंटी फोर मैन जो थे वो सोलह दिन में काम कर रहे थे, तो हमने ले लिया twenty four M into sixteen. ठीक है, अब हम इसे सॉल्व करना शुरू करेंगे। ये वैल्यूज डाल देंगे हम इनकी रिस्पेक्टिव पोजीशन में, यानी डी टेन एम की जगह हमने डाला सिक्स प्लस ट्वेंटी फोर सी की जगह डाला हमने थ्री और फिफ्टीन डब्ल्यू की जगह हमने डाला four is equals to twenty four M की जगह हमने डाला सिक्स इंटू सिक्सटीन। ठीक है, अब इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा आया D into one ninety two is equals to twenty four into six into sixteen. ठीक है, अब मैंने इस साइड को मल्टीप्लाई क्यों नहीं किया, क्योंकि हम सीधे सीधा काट सकते थे। तो सिक्स के टेबल से पहले काटना शुरू करते हैं, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और सिक्सटीन का डबल होता है थर्टी टू, टू से इसको काटा बारह, तो डी की वैल्यू आ गई बारह और हमें नंबर ऑफ डेज ही निकालने थे। फाइनल आंसर आ गया ऑप्शन बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, पाँच सेकंड दे रहा हूँ, जल्दी से इसे सॉल्व कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। दो तरीके हैं, मैं आपको दोनों तरीके बता देता हूँ, जो आपको बेस्ट लगे उसे आप अडॉप्ट कर लीजिए। पहला है जिसमें हमें डिस्टेंस को, डिस्टेंस के फॉर्मूले को याद रखना था, S one S two S one minus S two into time का गैप। ठीक है, एस वन है हमारे पास फोर, एस टू है हमारे पास थ्री, फोर माइनस थ्री, time का गैप हमारे पास आ रहा है हाफ, फोर माइनस थ्री तो वन ही बन जाएगा, तो टू को सीधा इससे काटेंगे, सिक्स किलोमीटर आ गया हमारे पास डिस्टेंस। ये था फॉर्मूला बेस्ड। ठीक है, अगर आप चाहते हो कि आपको फॉर्मूला नहीं याद रखना तो एक और तरीका है, हम ले लेंगे मैन वन, मैन टू, स्पीड हमें दी हुई है मैन वन की फोर, मैन टू की थ्री, तो time आ जाएगा हमारे पास थ्री इज टू फोर। देखिए ये वाला वैल्यू हमें गिवन है, ये एग्जैक्ट वैल्यू है, ये वाली वैल्यू हमने एज्यूम की है रेशो में जब हमने स्पीड का इन्वर्स ले लिया, ठीक है। time का उन्होंने गैप दिया हुआ है वन एंड हाफ आवर, यानी कि इन दोनों में आप time का गैप देखिए वन यूनिट का आ रहा है, वन यूनिट की वैल्यू आ गई वन बाई फोर आवर। यहाँ पर हम थ्री को भी वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर सकते हैं time निकालने के लिए, फोर को भी कर सकते हैं। मैं फोर को करना बेटर समझता हूँ क्योंकि वन बाई टू से सीधा सीधा डिवाइड हो जाएगा। तो time आ जाएगा सेकंड मैन का टू और, जब आप फोर को वन बाई टू से मल्टीप्लाई करोगे तो टू और आ जाएगा। स्पीड थी उसकी थ्री किलोमीटर पर आवर, time उसने लिया है टू और, तो डिस्टेंस आ जाएगा three into two which is equals to six kilometre. एक मेथड मैंने आपको बता दिया फॉर्मूला बेस्ड, दूसरा मेथड मैंने आपको बता दिया जिसमें आपको फॉर्मूला रटने की जरूरत नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, फटाफट से इसे सॉल्व कीजिए। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सोल्यूशन क्या होगा। इस क्वेश्चन को आप लॉन्ग मेथड से भी कर सकते हो और एक ट्रिक मेथड से भी कर सकते हो, पर ट्रिक मेथड मुझे लगता नहीं है अभी आपको अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि जब आपका होल्ड बन जाएगा ऐसे क्वेश्चंस पे आप तभी ट्रिक मेथड अप्लाई कीजिए। पहले मैं दिखा देता हूँ ट्रिक मेथड क्या है कि 80 किलोमीटर हमें यहाँ दी है, 95 किलोमीटर हमें यहाँ दी है, यानी हमारा डिस्टेंस का गैप आ गया है 15 किलोमीटर का। सिमिलरली 35 मिनट यहाँ पे दिए हैं, 47 मिनट यहाँ पे दिए हैं, हमारे पास time का गैप आ गया है सेम डिस्टेंस के लिए 12 मिनट का। तो हम इस पर फॉर्मूला लगा सकते हैं। स्पीड है हमारे पास यहाँ पर थ्री बाई फोर, यानी कि ओरिजिनल स्पीड है फोर एक्स, न्यू स्पीड है थ्री एक्स। अब हम लगाएंगे formula, distance is equals to speed one into speed two divided by speed one minus speed two. Time का गैप है हमारे पास बारह मिनट का, इसको हम और में कन्वर्ट करेंगे, ये बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ आ गई कि फोर थ्री ज़ा हमारे पास आ जाएगा twelve x square, four minus three x नीचे आ जाएगा x into twelve into sixty, ये आ जाएगा वन बाई फाइव, एक्स से एक्स गया, तो हमारी इक्वेशन कुछ बनी fifteen is equals to twelve x divided by five, ठीक है। ये आ गई हमारी इक्वेशन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, यानी कि five five twenty five divided by four आ गई हमारे पास एक्स की वैल्यू, ठीक है। अब उन्होंने कहा है कि find the original speed of the bus, जो कि है फोर एक्स। इसको आप फोर एक्स से मल्टीप्लाई करोगे, अगर फोर एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे ये कट जाएगा, हमारे पास ओरिजिनल स्पीड आ जाएगी twenty five kilometre per hour, which is option C. ये था शॉर्टकट, ठीक है। अब इसके पीछे जो कंसेप्ट है मैं वो भी पूरा आपको बताता हूँ।
क्वेश्चन कह रहा है कि एक डिस्टेंस था, हमें नहीं पता कितना, हमने मान लिया यहाँ तक डिस्टेंस था 80 किलोमीटर, ठीक है। 80 किलोमीटर तक बस एक नॉर्मल स्पीड में चली, उसके बाद ब्रेकडाउन हुआ, जिसके बाद थ्री बाई फोर स्पीड हो गई, यानी कि ओरिजिनल स्पीड हो गई फोर एक्स, न्यू स्पीड हो गई थ्री एक्स, जैसा कि मैंने आपको पहले भी समझाया। जब हमारी स्पीड कम हो गई यानी थ्री एक्स हो गई तो उसको फोर्टी सेवन मिनट का डिले लगा ये डिस्टेंस कवर करने में। नेक्स्ट चीज़ उन्होंने कही कि अगर 80 के बजाय 95 किलोमीटर पे जाके ब्रेकडाउन होता तो यहाँ से थ्री बाय फोर स्पीड होती और जो time का डिले होता वो हो जाता 35 मिनट का, ठीक है। इसको मैं एक बार फिर अच्छे से बना देता हूँ। तो हमारी फिगर बनी कुछ ऐसी। अब हम काम करते हैं इस वाले पोर्शन के लिए। 95 में से 80 काटोगे 15 किलोमीटर आ जाएगा हमारा डिस्टेंस। 47 में से 35 काटोगे 12 मिनट लेट आ जाएगा हमारा time का गैप। तो हमारे पास डिस्टेंस है, हमारे पास दो स्पीड हैं, हमारे पास time का गैप है। कौन सा फॉर्मूला लगेगा, मैंने आपको पहले भी बताया पिछले क्वेश्चन में। हमारा फॉर्मूला आ जाएगा 15 kilometre is equals to four x into three x divided by four x minus three x. Time का गैप जो कि 12 मिनट का था, मिनट हटेगा तो और लगेगा कैसे, जब नीचे 60 आ जाएगा। अब इसे करते हैं सॉल्व। ट्वेल्व फाइव ज़ा, ठीक है, 15 की वैल्यू आ गई twelve x square divided by x into one by five. X square से एक्स कटा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, यानी ऑल इन ऑल हमारे पास इक्वेशन बनी twenty five divided by four x की वैल्यू। ओरिजिनल स्पीड थी फोर एक्स, जब आप इस इक्वेशन को फोर से मल्टीप्लाई करोगे आपके पास सिर्फ 25 किलोमीटर पर आवर बचेगा। जो डायग्राम मैंने आपको बना के दी वो चीज़ मैंने ट्रिक वाले पोर्शन में एलिमिनेट कर दी, बाकी सब का सब यही मेथड यूज़ हुआ है, ठीक है। तो ये आ गया हमारा फाइनल आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, अगेन पाँच सेकंड का time दिया जा रहा है, जल्दी से इसे सॉल्व कीजिए। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा। ए ने बिजनेस शुरू किया पाँच हज़ार से, बी ने बिजनेस शुरू किया तीन हज़ार से, इनके इन्वेस्टमेंट की रेशियोज आ गई फाइव इज टू थ्री. अब उन्होंने कहा ए को जो बीस परसेंट का प्रॉफिट का बीस परसेंट जो मिलेगा वो एज ए सैलरी मिलेगा, यानी बीस परसेंट ले गया ए एज सैलरी, अस्सी परसेंट जो होगा वो डिवाइड होगा एज पर देयर इन्वेस्टमेंट, यानी अगर आठ की वैल्यू अस्सी परसेंट है, एक की वैल्यू आएगी दस परसेंट, तो इसमें ए का कितना शेयर हो जाएगा पचास परसेंट का, बी का शेयर हो जाएगा तीस परसेंट का। तो ए का ओवरऑल शेयर कितना हो गया पचास परसेंट प्लस बीस परसेंट यानी सत्तर परसेंट, ठीक है। ए को मिल रहा है सत्तर परसेंट, बी को मिल रहा है तीस परसेंट, गैप है चालीस परसेंट का। इन्होंने कहा है ए रिसीव्स थर्टी सिक्स हंड्रेड मोर, यानी ए को फोर्टी परसेंट ज़्यादा मिल रहा है, फोर्टी परसेंट की वैल्यू आ गई थर्टी सिक्स हंड्रेड, वन परसेंट की वैल्यू आ गई नाइन्टी और इन्होंने पूछा है हंड्रेड परसेंट। हंड्रेड परसेंट के लिए आप नाइन्टी के आगे दो ज़ीरो और लगा दोगे तो नाइन थाउजेंड आ गया टोटल प्रॉफिट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, जल्दी से जल्दी होना चाहिए ये क्वेश्चन। ठीक है, पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, क्वेश्चन को सॉल्व करो। तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होना चाहिए। मल्टीप्लिकेशन लगी है तो हम मिक्स फ्रैक्शन को कन्वर्ट करेंगे। एट थ्री ज़ा twenty four plus three twenty seven divided by eight into four by eighteen plus three one ज़ा three plus two five by three multiply by three by twenty five. Three से थ्री गया, यहाँ पर आया फाइव, फोर टू ज़ा, अच्छा नाइन टू ज़ा एटीन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। तो हमारे पास इक्वेशन आ गई three by four plus one by five, तो नीचे आएगा ट्वेंटी और ट्वेंटी हमारा सिर्फ एक ही ऑप्शन में है, फाइनल आंसर आ गया हमारा ये। फिर भी कंफर्म कर लेते हैं, छोटी सी फ्रैक्शन है। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फोर वन ज़ा four, fifteen plus four is equals to nineteen. Next question देखते हैं, पाँच सेकंड दे रहा हूँ, जल्दी से सॉल्व कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। A can complete two by three of certain job in six days. ठीक है, अगर हम काम को, एक कंप्लीट काम को वन यूनिट मानते हैं तो A two by three unit कर रहा है सिक्स डेज में। वन यूनिट बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इसको थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे, तो सिक्स को भी हम थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी वो एक काम को कंप्लीट कर रहा है नाइन डेज में। ये आ गई ए की बात। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, B can complete one third of same in eight days. तो थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो बी की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी फोर डेज, यानी बी जो है ट्वेंटी फोर डेज में काम कर रहा है खत्म। C can complete three by four in twelve days, तो फोर बाई थ्री से दोनों साइड को मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री फोर ट्वेल्व, यानी सी कर रहा है सिक्सटीन डेज में। तो हमारे पास क्या क्या आ गया, ए कर रहा है नाइन डेज में, बी कर रहा है ट्वेंटी फोर डेज में, सी कर रहा है सिक्सटीन डेज में। अब इनका निकालते हैं एलसीएम, नाइन ट्वेंटी फोर सिक्सटीन। पहले तो फोर का टेबल लगा लेते हैं, नाइन नहीं आता उसके टेबल में, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। अब थ्री का टेबल लगा लेते हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, फोर। अब दोबारा टू का टेबल थ्री वन टू। तो अब इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर सिक्स ज़ा twenty four into six, six four ज़ा twenty four, two carry on, six two twelve, thirteen fourteen, one forty two आ गया हमारा, वन फोर्टी फोर आ गया हमारा टोटल वर्क। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इनकी एफिशिएंसी निकालेंगे। तो वन फोर्टी फोर को डिवाइड करोगे नाइन से, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन हमने निकाल दिया, फोर टू ज़ा एट, टू ज़ा सिक्सटीन, ठीक है। नेक्स्ट हमें क्या करना है, ट्वेंटी फोर निकालना है, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर निकाल दिया, थ्री टू ज़ा सिक्स बचा हमारे पास। नेक्स्ट हमें सिक्सटीन निकालना है, तो ये था एक टू, ये था एक टू, टू टू ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, हमारे पास थ्री थ्री ज़ा नाइन बचा। तो हमारी डायग्राम आ गई ऐसी। अब नेक्स्ट चीज़ उन्होंने कहा है all of them work together for four days, यानी कि सोलह प्लस छः बाईस नौ थर्टी वन, ठीक है, थर्टी वन इंटू फोर आ गया हमारे पास वन ट्वेंटी फोर यूनिट। तो काम इन्होंने कर लिया चार दिन में। हमारे पास काम कितना बचा, बीस यूनिट का। वो किसको करना था, how long will it take for B to complete the remaining work, यानी बीस यूनिट करना है बी को, यानी कि सिक्स को। तो ट्वेंटी डिवाइडेड बाई सिक्स आ गया हमारे पास थ्री पॉइंट थ्री थ्री, हमारा ऑप्शन बी आ गया हमारा फाइनल आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नाइनटीन क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, जल्दी से इसे सॉल्व कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। If a person travels in car at speed of sixty kilometre per hour he reaches one hour late. If he travels at eighty kilometre per hour he reaches one hour early. Find the speed at, ठीक है, he must travel to reach office on time. तो डिस्टेंस निकालते हैं सबसे पहले। एक हमारे पास स्पीड है सिक्सटी, एक है हमारे पास एटी, इन दोनों का गैप आ रहा है नीचे ट्वेंटी, time का गैप आ रहा है हमारे पास वन और अर्ली वन और लेट, यानी कि टू आवर्स का, टू टेन ज़ा, इससे ये गया सिक्स एट ज़ा फोर एटी किलोमीटर आ गया हमारे पास टोटल डिस्टेंस, ठीक है। अब उन्होंने कहा है कि अगर वो साठ की स्पीड से चलेगा तो एक घंटे लेट हो जाएगा, तो साठ से आप डिवाइड करोगे सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, एट आवर्स का time उसे वन आवर लेट कर रहा है, यानी उसको एक घंटा जल्दी पहुंचना था, यानी उसको सात घंटे के अंदर अपने डेस्टिनेशन पे पहुंचना है। तो फोर एटी को जब आप सेवन से डिवाइड करोगे आपका ऑप्शन बी आ जाएगा राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ट्वेंटी क्वेश्चन आज के सेशन का लास्ट है, इसी के साथ हमारा ये सेशन भी कंप्लीट हो जाएगा। पाँच से, पाँच सेकंड दे रहा हूँ, जल्दी से इसे सॉल्व कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होना चाहिए। Two pipes A and B can fill a tank in fifteen and twenty hours respectively, fifteen और ट्वेंटी लिख दिया, while third pipe C can drain it in four hours, ठीक है। इनकी निकालेंगे हम एलसीएम। एलसीएम होता है हमारे पास टोटल वर्क। तो क्या किया, फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी, ठीक है, सिक्सटी, फिफ्टीन के टेबल में भी आता है, ट्वेल्व के टेबल में भी आता है और फोर के टेबल में भी आता है। अब हम निकालेंगे इनका वन डे वर्क, जिसे हम एफिशिएंसी भी कहते हैं। तो फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी, तो ये आ गया हमारा एफिशिएंसी। अब देखिए पहली पाइप यानी कि ए पाइप शुरू होनी है आठ बजे, बी पाइप शुरू होनी है नौ बजे, सी पाइप शुरू होनी है ग्यारह बजे। तो पहले हम आठ से ग्यारह तक ए ने कितना काम किया है हम वो देखते हैं। आठ से ग्यारह तक तीन घंटे का काम हो रहा है तो यानी फोर थ्री, ठीक है। फिर अब बी का काम देखते हैं, नौ से ग्यारह तक दो घंटे का काम हो रहा है यानी फाइव इंटू टू, तो ग्यारह बजे तक फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फाइव टू ज़ा टेन, यानी कि ट्वेंटी टू यूनिट्स तो टैंक भर चुका था, ठीक है। The tank will be emptied at what time. अब शुरू हुई सी पाइप, ए और बी भी रनिंग है, उसके साथ सी पाइप भी शुरू हो गई। तो five plus four nine minus fifteen यानी कि छः यूनिट्स अब पर और ड्रेन होंगे। हमारे पास बाईस यूनिट भरे पड़े थे, छः यूनिट पर और ड्रेन करने हैं हमें। तो पहले हम देखते हैं कि कितना time लगेगा ग्यारह बजे के आगे। इसको सिक्स से डिवाइड किया, हमारे पास आया सिक्स थ्री ज़ा एटीन तो होता ही होता है। एटीन जब हम इसमें से रिमूव कर देंगे तो हमारे पास बचेंगे सिर्फ चार यूनिट, यानी ग्यारह बजे से लेके तीन घंटे और हमने काम किया तो हमारे अठारह यूनिट निकल गए। तो ग्यारह बजे से तीन घंटे कितने हो गए, बारह, एक, दो, ठीक है। दो बजे तक टू पी एम तक हमने काम कर लिया और हमारे बाईस में से अठारह यूनिट हमने ड्रेन कर दिए। तो यानी हमारा टू पी एम के आगे जो चार यूनिट ड्रेन होने थे उसमें चालीस मिनट और लगने थे, क्योंकि हमारे पास ऑप्शन ही एक है, ऑप्शन सी, ठीक है। फिर भी मैं आपको एक बार पूरा सॉल्व करके बता देता हूँ। देखिए बाईस यूनिट करने थे छः घंटे में, हमने क्या किया, बाईस को तोड़ लिया अठारह प्लस चार में, ठीक है। अठारह प्लस चार में आपको पता है जब इसको अलग करेंगे हमारे पास अठारह बाई छः प्लस चार बाई छः आ जाएगा। तो तीन घंटे से तो हमें पता चल गया कि दो पी एम के कुछ आगे का ही time लगना है। अब फोर यूनिट्स जो है वो तो आपका आंसर आएगा पॉइंट्स में, तो हम क्या करेंगे इस सिक्स और को मिनट में कन्वर्ट कर देंगे, कैसे, सिक्सटी से मल्टीप्लाई करके। तो सिक्स टेन ज़ा सिक्सटी, फोर्टी मिनट हमें ये लगे। तीन घंटे हमें यहाँ से लगे, फोर्टी मिनट हमें यहाँ से लगे, यानी थ्री और फोर्टी मिनट का हमें time लगा ग्यारह ए एम के ऊपर। तो हमारा फाइनल आंसर आ गया टू फोर्टी पी एम, ठीक है। हमारा फाइनल आंसर ऑप्शन सी है। इसी के साथ हमारा आज का सेशन भी खत्म होता है। ये रही आपके सामने पूरे आंसर्स, ठीक है। अगर एक बार आप इन क्वेश्चंस को दोबारा खुद से ट्राई करना चाहते हैं तो आप दोनों वीडियोस को दोबारा देख सकते हैं, या फिर आप उन क्वेश्चंस का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे। क्वेश्चंस ट्राई कीजिए और आंसर्स टैली कीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइए आपने कितने क्वेश्चंस ठीक किए हैं। हमारा प्रैक्टिस सेशन टू यहीं पर ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.